चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले मिल सके। नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU ATP में हार्दिक स्वागत करता हूं। इंग्लिश स्पीकिंग के डे टू में आज हम सीखेंगे Manners के बारे में। जी हाँ, Manners के उन शब्दों के बारे में जिसे कि हमें उपयोग में लाना चाहिए शिष्टाचार संबंधी वाक्यों के लिए। यदि हम किसी से बात करते हैं तो बात करने का जो तरीका होता है उसे ही शिष्टाचार कहते हैं। किसी के सामने हम किस प्रकार से बात करते हैं, यदि हम अच्छे से बात करते हैं तो उसे ही शिष्टाचार कहेंगे। तो देखते हैं यदि हम किसी से अच्छे से बात करना चाहते हैं तो हमें किन किन शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। यदि हम किसी से कुछ मांगते हैं, किसी को कुछ देते हैं, कोई हमारा हेल्प करता है तो हमें किन किन शब्दों का प्रयोग करना चाहिए अंग्रेजी के, इसके बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। आप सभी से सबसे पहले एक रिक्वेस्ट है, प्लीज आप सभी वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए। चलिए आज की क्लास अब स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला शब्द है प्लीज। जब हम किसी से कुछ मांगते हैं या कुछ पूछते हैं तो हमें वहां पर प्लीज का उपयोग करना चाहिए। प्लीज का मतलब होता है कृपया। यदि हम किसी से मान लीजिए पेन मांगते हैं, हम कहते हैं कि पेन दीजिए या पेन दो, इंग्लिश में यदि हम कहते हैं गिव मी योर पेन, तो वो बहुत ही सिंपल सा वर्ड, बहुत ही साधारण सा वाक्य लगेगा, वहां पर शिष्टाचार इसे नहीं कहेंगे। यदि हम वहीं पर कहते हैं कि give me your pen please, या फिर please give me your pen, या फिर may I have your pen, तो ये शिष्टाचार कहलाएगा क्योंकि आप वहां पर प्लीज का उपयोग कर रहे हैं। यदि आप किसी से पूछते हैं कितना समय हुआ है, व्हाट इज द टाइम, तो ये बहुत ही साधारण सा वाक्य हो जाएगा। यदि आप कहेंगे टाइम प्लीज, तो यहां पर सुनने वाले को भी बहुत अच्छा लगेगा, आपको पूछने में भी अच्छा लगेगा। यही Manners है। आप पूछेंगे टाइम प्लीज, बस इतने से शब्द में आपकी बात भी रह गई, आपने उसे समय भी पूछ लिया और सामने वाले को भी अच्छा लग जाएगा। टाइम प्लीज, यहां पर प्लीज का उपयोग किए और ये Manners बन गया। इसी प्रकार से यदि कोई आपसे कुछ मांग रहा है, कुछ चीज ले रहा है, तो आपसे पूछेगा क्या मैं ले सकता हूं, तो आप उसे कहेंगे यस प्लीज, हाँ जरूर, यस प्लीज आप कहेंगे, तो ये भी Manners कहलाएगा। हमारा अगला शब्द है थैंक यू। इसके बारे में आप अच्छे से जानते होंगे, आपने सुना भी होगा। इसका प्रयोग हमें कब करना चाहिए? यदि कोई हमारी हेल्प करता है, यदि हम कुछ छोटी सी बात पूछते हैं वो हमें बता देते हैं, या कोई भी किसी प्रकार से हेल्प सहायता करते हैं तो हमें उसे थैंक यू कहना चाहिए। तो या तो उसे आप थैंक यू कह सकते हैं, या आप उसे थैंक यू सो मच कह सकते हैं, या फिर आप उसे many many thanks to you भी कह सकते हैं। आप इसे किसी भी रूप में बोल सकते हैं। जब भी कोई आपकी सहायता करे तो आपको थैंक यू जरूर बोलना चाहिए। ये भी एक प्रकार का Manners होता है। अगला शब्द है नो थैंक्स। यदि आपको कोई कुछ ऑफर करता है, कुछ चीज, कुछ खाने को कहता है या फिर कोई चीज लेने को कहता है, यदि आपको नहीं लेना है तो आप केवल नो, नहीं ऐसे नहीं कहेंगे। यदि आप ऐसे कहते हैं तो इसे असभ्य माना जाता है, ऐसे लगता है कि सामने वाला ईगो वाला है, घमंड वाला है, आप वहां पर कहेंगे नो थैंक्स। जी हाँ, यदि आपको कोई कुछ ऑफर करता है, यदि आप कोई चाय बोल रहा है, आपको चाय दे रहा है, यदि आपको नहीं पीनी है तो आप वहां पर कहेंगे नो थैंक्स। इसके बाद हम देखते हैं यदि हमने किसी की छोटी सी हेल्प की है और वो हमें थैंक यू कहते हैं तो हमें केवल थैंक यू सुनकर चुप नहीं रह जाना है, ये असभ्य कहलाएगा। इसलिए आप वहां पर थैंक यू का रिप्लाई कुछ इस प्रकार से दे सकते हैं। चाहे तो आप उन्हें कह सकते हैं कि नो मेंशन या फिर मेंशन नॉट, या फिर आप कह सकते हैं कि योर वेलकम, यानी कि आपका स्वागत है, आपने थैंक यू कहा तो आपका स्वागत है। या फिर आप कह सकते हैं इट्स फाइन। आपसे बड़े हैं तो आप वहां पर प्रयोग कर सकते हैं इट्स माई प्लेजर, यानी कि ये मेरा सौभाग्य है, आपका जो मैं काम आया, आपके कुछ काम आया तो ये मेरा सौभाग्य है, इट्स माई प्लेजर, ये मेरे लिए खुशी की बात है या फिर ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है। इस प्रकार से आप it's fine, mention not, my pleasure या फिर वेलकम का यूज कर सकते हैं, योर वेलकम का प्रयोग आप कर सकते हैं यदि आपको कोई थैंक यू बोलता है तो। तो जो हमारा अगला शब्द है वो है मे आई हेल्प यू, यानी कि क्या मैं आपकी सहायता कर सकता हूं या फिर कर सकती हूं। यदि आप लड़के हैं या फिर आप लड़की हैं, आप जेंट्स हैं या फिर आप लेडी हैं, तो आप भी, तो भी आप कहेंगे मे आई हेल्प यू, यानी कि क्या मैं आपकी सहायता कर सकता हूं या फिर कर सकती हूं। यदि कोई आ, किसी का सामान है आप उठाना चाहते हैं, यदि किसी का बच्चा है आप उसे गोद में लेना चाहते हैं, उसे किसी प्रकार की प्रॉब्लम है, आप उसकी सहायता करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप उससे पूछेंगे मे आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी सहायता कर सकता हूं। अगला शब्द है आफ्टर यू। आफ्टर यू यानी आपके बाद। यदि कोई महिला या फिर कोई वृद्ध पुरुष या फिर कोई भी आपके क्यू में लगे हुए हैं लाइन में, या फिर कोई भी काम है, यदि आप उन्हें पहले ऑफर कहते हैं करते हैं कि आप मुझसे पहले जाइए या फिर आप मुझसे पहले वो काम करा लीजिए, तो आप कहेंगे वहां पर आफ्टर यू सर या फिर आफ्टर यू मैम, यानी कि आपके बाद फिर मैं आ जाऊंगा, आप पहले ये काम कर लीजिए। अगला वर्ड है सॉरी। जी हाँ, आप सभी अच्छे से जानते होंगे, यदि आपसे किसी प्रकार की गलती हो जाती है, यदि आपसे कुछ ग्लास छूट गया, यदि आपसे कोई टकरा गए, आप किसी से टकरा गए, तो आप उसे कहेंगे वहां पर सॉरी। जी हाँ, कि मुझे अफसोस है। सॉरी का मतलब होता है अफसोस होना। यदि आपसे कुछ गलती हो गई तो आप वहां पर कहेंगे सॉरी। किसी को कुछ चीज बुरा लगा तो आप वहां पर कहेंगे सॉरी। नेक्स्ट वर्ड है एक्सक्यूज मी। जी हाँ, एक्सक्यूज मी। यदि आप किसी के बीच से गुजर रहे हैं, मान लीजिए दो व्यक्ति खड़े हैं, आपको बीच में से जाना है उनके, तो आप कहेंगे एक्सक्यूज मी। यदि आप बैठे हुए हैं सभी के बीच में, लेकिन आपको कोई काम से, किसी काम से वहां से आपको जाना है, तो आप सभी को कहेंगे एक्सक्यूज मी। इसके अलावा यदि आपको किसी का ध्यान आकर्षित करना है अपनी ओर, यदि वो ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो आप कहेंगे एक्सक्यूज मी, उसके बाद आप बात करना स्टार्ट कर सकते हैं। किसी का ध्यान खींचने के लिए भी एक्सक्यूज मी का यूज कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो वर्ड है वो है मे आई। मे आई का यूज हम करते हैं किसी से जब हम किसी प्रकार की अनुमति लेते हैं, क्या मैं ये कर सकता हूँ, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, क्या मैं बाहर जा सकता हूँ, तो हम वहां पर मे आई का यूज करते हैं। जैसे कि क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो हम कहेंगे मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। यदि आप ऐसे कहेंगे can I come in, can यानी भी सकना होता है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो ये यहाँ पर सभ्य वाक्य नहीं कहलाएगा। क्या मैं अंदर आ सकता हूं, यदि आप उसे इंग्लिश में पूछेंगे वहां पर आप मे का यूज करेंगे, मे आने भी सकना होता है, मे आई कम इन। तो जब आप मे आई का यूज करते हैं तो वहां पर यह Manners कहलाएगा। आप कहते हैं मे आई कम इन। यदि आपको बाहर जाना है तो आप कहेंगे मे आई गो आउट, क्या मैं बाहर जा सकता हूं। जिस प्रकार से मैंने आपको कहा था मे आई हेल्प यू, तो बस मे आई का यूज यहीं पर होता है, may I help you, may I go in, may I go out, या फिर किसी प्रकार का कोई काम करना है आपको तो वहां पर आप मे आई का यूज करेंगे, किसी से आपको कुछ पूछना है तो ये Manners वाले जो शब्द कहलाते हैं। यदि आपसे कोई पूछता है कि मे आई कम इन या फिर मे आई गो आउट और आपको कहना है यस, तो आप केवल यस नहीं कहेंगे, आप कहेंगे यस प्लीज या फिर आप कहेंगे ऑफ कोर्स। जी हाँ, इसका प्रयोग आपको करना है यदि आप कोई, यदि आपसे कोई पूछता है तो। आज का जो अंतिम शब्द है, अंतिम वर्ड्स है, वो है पार्डन। पार्डन यानी होता है क्षमा मांगना। यदि आपको किसी से क्षमा मांगनी है, यदि आप किसी से क्षमा मांगते हैं तो आप कहेंगे पार्डन मी, या फिर आप बोल सकते हैं आई बेग योर पार्डन। तो आज की क्लास में हमने सीखा Manners यानी कि शिष्टाचार के कुछ वर्ड्स, कुछ शब्द। आप बताएंगे आपको वीडियो कैसी लगी, आप लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। इसके बाद डे थ्री में हम जो आगे का लेसन है उसे हम, अ, कंप्लीट करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.